Hello everyone, welcome back in science class. This is Pooja Chauhan, your science teacher. Now I am going to explain chapter 14, Electric Current and its Effects of class 7th. Students, you might have tried the game How Steady is Your Hand? आपने गेम खेला होगा, कैसे आप अपने हाथों को स्टडी करके रखते हैं। अगर वो गेम आपने नहीं खेला है तो आप वो गेम ज़रूर ट्राई करें। आपने चैप्टर 12 क्लास 6 में ये गेम आपको सजेस्ट किया गया, तो आप वहाँ जाकर डिटेल में ये गेम के बारे में पढ़ सकते हैं, राइट। तो स्टूडेंट, जो पहेली एंड बूजो है ना, उन्होंने ये गेम खेला और एक इलेक्ट्रिक सर्किट बनाया, जैसे कि क्लास 6 में आपको सजेस्ट किया गया था। And they had lots of fun trying it out their families and friends. उन्होंने ये गेम जब खेला उनको बहुत मज़ा आया, अपने फैमिलीज के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ ये गेम खेला। And they enjoyed it so much that they decided, फिर उन्होंने ये डिसाइड किया, क्योंकि उन्होंने इतना एंजॉय किया, उन्होंने डिसाइड किया अपने कज़न को भी बताया, और जो उनके कज़न अलग टाउन में रहते थे उनको भी इस गेम के बारे में बताया। So Paheli made a neat drawing showing how the various electric components were to be connected. तो पहेली ने क्या किया, जब वो गेम खेला और एक, एक सर्किट डायग्राम बनाया, इलेक्ट्रिक सर्किट बनाया, फिर उसने उसकी एक ड्राइंग बनाई जो कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर, राइट। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स ये क्या है, एक सेल है। सेल में एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है, एक नेगेटिव टर्मिनल, टर्मिनल होता है। ये आपको ध्यान रखना है। जो सेल होता है इसमें एक पॉजिटिव टर्मिनल और एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। यहाँ पे देखिए उभरा हुआ पार्ट होता है एक, एक ये फ्लैट पार्ट होता है, राइट। तो अब यहाँ पर कुछ नेल्स ली गई हैं, की ली गई है, बल्ब लिया गया है और एक सेफ्टी पिन ली है और कुछ वायर्स का यूज़ किया गया है, ओके। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं नेगेटिव टर्मिनल को इधर सेफ्टी पिन से अटैच किया गया, पॉजिटिव टर्मिनल को यहाँ नेल से अटैच किया है। फर्दर ये सारा सर्किट बनाया गया और ये की से अटैच किया, यहाँ पर ये बल्ब के थ्रू वायर को लगा दिया गया है। तो अब स्टूडेंट्स ये सेटअप बन गया कि how steady your hand is, ये, ये वही है, अ, कि किस तरह से आपने क्लास 6 में ये 12 चैप्टर में समझा था। अब इस क्लास में हम समझने वाले हैं कि इस डायग्राम को कैसे हम सिंपल फॉर्म में इजीली ड्रॉ कर सकते हैं, right. Can you draw this conveniently? इस सर्किट को हम कैसे बहुत इजीली से ड्रॉ कर सकते हैं। It made Boojho wonder if there was a easier way to represent this electric component. तो बूजो कहता है कि अगर हम इन कंपोनेंट्स को इजीली ड्रॉ कर सके तो देखिए इसका कुछ तरीका है या नहीं है। तो इसके लिए स्टूडेंट्स हमें कुछ symbols दिए गए हैं इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स के, तो उन symbols को हमें पढ़ना ज़रूरी है, उन्हें समझना ज़रूरी है, जो अब हम आगे समझने वाले हैं, जिससे आप ये सर्किट डायग्राम बहुत इजीली बना सकते हैं, राइट, अगर आपको symbols का पता होगा।
तो यहाँ some common electric components can be represented by the symbols in table 14.1। आपको एक टेबल दिया गया है 14.1, you can see here, ये आपको टेबल गिवन है, symbol for some electric component. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर जो सेल यूज किया गया है, जिसे इलेक्ट्रिक सेल कहा गया है, इसका सिंबल है इस तरह से पैरेलल लाइंस, एक है लॉन्ग एक है शॉर्ट, और पैरेलल लाइन को अटैच कर दिया गया। पैरेलल क्यों है? ताकि ये अटैच ना हो एक दूसरे के साथ, राइट। तो ये यहाँ पर डिस्टेंस है ना इसमें, तो ये नहीं तो ये मिल जाएँगे, इसीलिए यहाँ पर पैरेलल लाइंस को ड्रॉ किया गया, इंटरसेक्ट नहीं होंगी ये। तो यहाँ इलेक्ट्रिक सर्किट का जो सिंबल होता है वो कैसा होता है? इस तरह का सिंबल होता है। फाइन। अब बारी आती है इलेक्ट्रिक बल्ब की। तो इलेक्ट्रिक बल्ब का सिंबल स्टूडेंट्स कैसे होता है? इलेक्ट्रिक बल्ब का एक सर्कल बना दिया जाता है, राइट। यहाँ से वायर आ रही है और यहाँ पर एक बल्ब बना दिया गया है। फाइन। तो दिस इज इलेक्ट्रिक बल्ब। अब स्विच इज ऑन। अब अगर स्विच ऑन है तो कैसा सर्किट होगा, राइट? तो वो होगा कुछ इस तरह, जैसे ये हमारे पास सेफ्टी पिन है, सेफ्टी पिन से इधर वायर है, इधर वायर, दोनों तरफ कनेक्टेड है। अगर एक वायर को मैं हटा दूँ तो सर्किट ऑफ हो जाता है, बट यहाँ पर पोजीशन कैसी है, ये इस तरह की पोजीशन। मान लो यहाँ सेफ्टी पिन का एक एंड है, राइट, यहाँ पे सेफ्टी पिन है, फिर यहाँ पे दूसरा एंड है, दोनों ही कनेक्टेड है। तो this is the on position, right, यानी कि क्लोज है, ये closed circuit है, ये आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। Now come to the next one, switch is off. को स्विच ऑफ कब होगा स्टूडेंट्स? स्विच जब अगर ये सेफ्टी पिन की वायर एक जगह से रिमूव कर दी जाए, हटा दी जाए, तो that is switch is off position. जैसे कि मान लो यहाँ से वायर आ रही है, सेफ्टी पिन एक तरफ से तो अटैच है बट दूसरी तरफ से यहाँ से हटी हुई है, यानी कि सर्किट ओपन हो चुका है, तो that is the off position, right. Now come to the fifth point, that is battery. अब स्टूडेंट्स सेल और battery में कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सेल क्या होता है और battery क्या होता है। कभी-कभी बच्चे कहते हैं सेल और battery एक ही चीज़ होता है, बट ऐसा नहीं होता। सेल क्या होता है कि जैसे हमने एक सेल की बात कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर एक सेल की बात कर रहे हैं, positive terminal negative terminal, but अगर हम एक से ज़्यादा सेल को लगा दें, देखिए आप यहाँ पर दो सेल अटैच किए गए हैं, राइट, यहाँ पर होल्डर रखा गया है, सेल होल्डर, और यहाँ पर दो, अ, सेल्स को अटैच किया गया है, तो इसे हम कहेंगे battery. जैसे एक सेल का ये सिंबल हो गया, दूसरे सेल का ये सिंबल हो गया, डॉटेड डॉटेड यानी बहुत सारे सेल को अटैच कर देना, तो डॉटेड का मतलब बहुत सारे सेल अटैच है, तो that is called the battery. Now wire, wire का तो सिंबल सिंपल स्ट्रेट लाइन होता है, तो ये है हमारा वायर का सिंबल। तो स्टूडेंट्स ये थे हमारे कुछ सिंबल जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं, राइट। तो देख लेते हैं इनके बारे में क्या हमें एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में बताया गया है, तो एक बार क्विकली हम लोग यहाँ रिवाइज कर लेते हैं। Some common electric components can be represented by symbol in table 14.1. Some electric components and their symbols are shown, जैसे कि मैंने अभी अभी आपको बताया।
You may come across different symbols for this components in different books. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आप ऐसा नहीं बोलना कि मैम ने तो ऐसे समझाया था बट दूसरी बुक में तो इस तरह का सिंबल है, तो ये symbols वेरी कर सकते हैं, अलग-अलग बुक में थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो सकता है symbol, right. However in this book we shall be using the symbol shown here. हम इस बुक में जो सिंबल दिए हैं उसी के अकॉर्डिंग स्टडी करने वाले हैं। Look at the symbols carefully and the symbol for electric cell, notice that is a longer line. देखिए इलेक्ट्रिक सेल के लिए एक लॉन्गर लाइन है, एक शॉर्टर लाइन है, जैसे मैंने बताया, right, and thicker parallel lines, और ये दोनों आपस में क्या है, पैरेलल हैं। Do you recall that an electric cell has positive terminal, negative terminal? जैसे मैंने बताया कि इलेक्ट्रिक सेल में एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है, एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। देखिए यहाँ पे एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, तो ये जो बड़े वाला होता है ये पॉजिटिव, जो छोटे वाला एंड है ये है negative, right. The longer line represents the positive terminal. This is very important question, पूछ सकते हैं। Longer line positive terminal, shorter line is negative terminal. Now for a switch the on position. अब स्टूडेंट्स ऑन और ऑफ पोजीशन के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो बच्चे यहाँ बहुत मिस्टेक कर देते हैं, तो जिसको आपको क्लियर करना होगा। For a switch on position, जब ऑन होगा तो सर्किट जो होता है वो क्लोज होता है, सेफ्टी पिन दोनों तरफ से अटैच रहेगी। बट जब ये ऑफ हो जाएगा तो सेफ्टी पिन एक एंड से हट जाएगी, राइट। तो इस तरह का सर्किट रहेगा वहां पर। The wire is use to connect the various components in circuit are represented by the lines. जो वायर है उसको लाइन के थ्रू ही रिप्रेजेंट किया जाता है। Okay, in table 14.1 the battery and its symbols are shown. अब स्टूडेंट्स battery बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो battery क्या होता है? battery मैंने आपको बताया, अगर, अ, बहुत सारे सेल्स को जोड़ दिया जाए आपस में, that is called the battery. तो battery की यहाँ पर डेफिनेशन भी आपको आ सकती है, तो डेफिनेशन देखेंगे that the positive terminal of one cell is connected to the negative terminal of the next cell. Such combination of two or more cells is called the battery. एक बार हम पीछे से थोड़ा सा और यहाँ से पढ़ते हैं। देखिए इन टेबल 14.1 देखिए battery के बारे में क्या कहा गया है। Do you know what is battery? Look at the symbol of battery. Can you make out what battery could be? For some of the activities we may need more than one cell. अब देखिए स्टूडेंट्स कुछ एक्टिविटीज़ के लिए हमें एक से ज़्यादा सेल्स की ज़रूरत पड़ती है, तो अगर एक से ज़्यादा सेल एक दूसरे के साथ अटैच कर दिए जाए, positive negative positive negative positive negative, तो स्टूडेंट्स ये क्या बन जाती है, एक से ज़्यादा अगर दूसरे सेल आपस में अटैच कर दिए जाए तो positive terminal of one cell is connected to the negative. हमेशा ध्यान रखना पॉजिटिव और नेगेटिव, जैसे यहाँ पर ये सेल इसका पॉजिटिव है और यहाँ सेल नेगेटिव है, तो यहाँ दूसरे सेल का पॉजिटिव आएगा, राइट, और यहाँ पर नेगेटिव आएगा। Okay, such combination of two और more cell is called the battery. This is very important question की battery की डेफिनेशन पूछ ली जाती है यहाँ पे। I hope आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। बट स्टूडेंट्स आपने देखा होगा कि अभी हम बात कर रहे हैं जैसे कि सेल battery जो होती है कुछ इस तरह से अटैच कर दी हमने, राइट, एक सेल के बाद दूसरा सेल अटैच, जैसे टॉर्च में यूज़ किया जाता है। बट क्या आपने कभी ऑब्जर्व किया है जो टीवी रिमोट्स होते हैं, ठीक है, उनके अंदर battery कैसी होती है? उनमें ऐसे लाइन में तो battery होती नहीं है टॉर्च की तरह, उनमें इस तरह से अटैच रहती है, ये ऐसे ऐसे ए देखिए ऐसे होता है ना। तो आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा। तो जो टीवी रिमोट कंट्रोल्स होते हैं उनका जो battery सिस्टम होता है वो कुछ अलग तरीके का होता है, टॉर्चेस का अलग तरीके का रहता है। However in some of these devices electric cells are not always place one after, यानी कि कुछ डिवाइसेस में एक के बाद एक अटैच नहीं रहता है, जैसे कि डायग्राम 14.2 में दिखाया गया है। देखिए स्टूडेंट्स, ये वाला जो डायग्राम है और ये वाला डायग्राम है दोनों डिफरेंट है। यहाँ पर एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक अटैच है, right, positive negative positive negative, but यहाँ पर ये खड़े हुए हैं दोनों। तो स्टूडेंट्स इन केसेस में क्या रहता है, देखिए sometimes the cells are placed side by side, then how the terminals of the cell connected? Look carefully inside the battery compartment. आपने ध्यान से देखा होगा रिमोट में कभी देखना कि क्या होता है, वहाँ पर एक मेटल की स्ट्रिप लगी होती है, कनेक्टेड रहती है। There is usually thick wire, या फिर वायर होगी या मेटल की स्ट्रिप होगी, connected the positive terminal of one cell of the negative terminal of the next cell. तो वो कनेक्ट करके रखती है पॉजिटिव को नेगेटिव के साथ। तो एक मेटल की वायर रहती है स्टूडेंट्स वहाँ पर। देखिए यहाँ पर, जैसे यहाँ पर वायर है, देखिए ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, ये वायर कनेक्टेड है, क्लियर। इसी तरह से ये सेल एक दूसरे से अटैच रहते हैं, जैसे ये पॉजिटिव है या फिर इस तरह की होती है, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, तो वहाँ पर इस तरह से बना रहता है, तभी ये सेल आपस में क्या कनेक्टेड रहते हैं और battery का रूप लेते हैं। तो connected two cells together is called the battery. I hope the concept is clear to you. Now students, ये होते हैं सेल होल्डर, अलग अलग तरह के सेल होल्डर पाए जाते हैं। देखिए आप यहाँ पर ये सेल होल्डर हैं, तो यहाँ पर यहाँ पर एक वुडन का एक प्लेटफॉर्म दिया हुआ है, यहाँ पर ये सेल होल्डर दिया है रबड़ से टाइटली पैक है ताकि ये जो सेल है आपस में हिले नहीं। तो देख लेते हैं इसके बारे में क्या बताया गया है हमें। टर्मिन सॉरी यस, यहाँ पर दिया गया हमें how can we connect the cell of the prepare batteries of our activity. जैसे ये बोल रहा है कि आपको अगर एक्टिविटी कोई करनी है तो कैसे आप कनेक्ट करते हैं सेल्स को। You may make a cell holder, आपको एक सेल होल्डर बना, बनाना पड़ेगा as shown in diagram, using a wooden block, two iron strip and rubber band, it is necessary. देखिए यहाँ पर एक वुडन ब्लॉक लिया गया है, ये वुडन ब्लॉक लिया है, यहाँ पर आयरन स्ट्रिप ली गई है, एक रबर बैंड लिया ताकि इसको टाइटली क्लोज करके रखे। तो terminal of one cell is connected to the negative terminal of the next cell. देखिए यहाँ पर ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव होगा, right. Connect a piece of wire each of the two metal clips on the cell holder as shown in the diagram. तो यहाँ पर एक स्ट्रिप वायर्स ले ली हैं और ये रबर बैंड से अटैच कर दिया। Your battery is ready for use. अब आप अपनी battery को रेडी कर सकते हो। The symbol use for the representing battery as shown in the diagram. जैसे कि आपने डायग्राम में देखा था battery का डायग्राम कैसे ऐसे shorter, then dotted dotted से दिया हुआ था, फिर पॉजिटिव फिर नेगेटिव, इस तरह से आप अटैच कर सकते हो, राइट। तो ये था हमारा सेल होल्डर के बारे में। तो देखिए यहाँ पर सेल होल्डर में रबर बैंड अटैच किया हुआ है, होल्ड किया हुआ है tightly. You could also buy cell holder for the market, आप सेल होल्डर को मार्केट से भी खरीद सकते हो। Place the cell in them properly such that the positive terminal, इनको अच्छे से अटैच करना है, पॉजिटिव नेगेटिव ये मैंने पहले पढ़ दिया था स्टूडेंट्स, बट ये लास्ट का पार्ट है, बट मैंने आपको बता दिया है कि कैसे हमें ये करना है, राइट। तो सेल होल्डर आप मार्केट से भी खरीद सकते हो। यहाँ पर स्टूडेंट्स एक इंपॉर्टेंट है, देखिए यहाँ पर ये आपने देखा होगा जो ट्रैक्टर्स वगैरह होते हैं इनके अंदर battery यूज़ की जाती है। अब ये battery इस तरह की, इसके अंदर बहुत सारे सेल कनेक्टेड रहते हैं, राइट। तो Paheli and Boojho wonder whether the battery is used in tractors and trucks and inverters are also made from cells, then why it is called battery. बोलते हैं ये सेल से बना होता है तो इसे battery क्यों कहते हैं? तो इसे battery इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें सेल्स बहुत सारे अटैच रहते हैं, राइट। तो अगर सिंगल सेल की बात कर रहे हैं that is cell, अगर हम बहुत सारे सेल्स को अटैच कर दें, कनेक्ट कर दें एक दूसरे के साथ, तो हम उसे कहेंगे battery. I hope students आपको battery का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा, राइट। अब अनदर एक्टिविटी है 14.1, make a electric circuit as shown in diagram 14.7। कहाँ पर है 14.7? यस, ये रहा। तो देखिए यहाँ पर हम डायग्राम से समझ लेते हैं। ये एक हमें सेल दिया हुआ है, सेफ्टी पिन है, यहाँ पे वायर्स लगी हैं और बल्ब क्या कर रहा है, ग्लो कर रहा है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर दो तरह के सर्किट डायग्राम्स होंगे, एक होगा ऑन पोजीशन, एक हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर ऑफ पोजीशन है, एक हो जाएगा ऑन पोजीशन, एक हो जाएगा ऑफ पोजीशन। अब हमें वो कैसे समझना है, हम उसको देखेंगे। अगर स्टूडेंट्स यहाँ पर सेफ्टी पिन दोनों तरफ से क्लोज है, यानी कि पूरा सर्किट क्लोज है हमारा, तो यानी बल्ब क्या करेगा, ग्लो करेगा ऑब्वियसली। अगर सर्किट क्लोज है तो स्विच हमारा कैसा होगा स्टूडेंट्स, ये हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, स्विच होगा ऑन। अगर सर्किट कैसा है, closed circuit है, यानी कि सेफ्टी पिन दोनों तरफ से वायर अटैच है, राइट। तो हम उस सर्किट को कहते हैं closed circuit और स्विच कैसा रहेगा, ऑन। तो देखिए ये है वो diagram, circuit diagram of electric, यहाँ पर देखिए बल्ब क्या कर रहा है, ग्लो कर रहा है, इस तरह से लाइंस दी हुई हैं तो बल्ब ग्लो कर रहा है, यहाँ पे सेल लगा है, ये हमारा क्या है, स्विच है, ठीक है। स्विच यहाँ पर ऑन है, कैसा है, ऑन है। सर्किट कैसा है, क्लोज्ड है, तो स्विच ऑन सर्किट क्लोज, तो बल्ब क्या करेगा, ग्लो करेगा, राइट। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन here. और हमें पूछा जाएगा कि भैया बताओ आप कि स्विच ये ऑफ पोजीशन क्या होगी, तो ऑफ में स्टूडेंट्स ये जो यहाँ पर सेफ्टी पिन है एक तरफ से हटा दी जाएगी, तो ये देखिए हटा हुआ है, यहाँ पर open circuit है। कैसा सर्किट है, open circuit है, बल्ब ग्लो नहीं करेगा इस कंडीशन में एंड स्विच ऑफ रहेगा। तो this is very important जो यहाँ पर बताया गया है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर जो बल्ब ग्लो करेगा ना, इसको हमें टच नहीं करना होता। देखिए यहाँ पर दिया हुआ प्रिकॉशन क्या लेने हमें, never touch a lighted electric bulb connected to the mains. कभी भी अगर मेन से कनेक्टेड है, जैसे अगर बल्ब ग्लो कर रहा है तो हमें उसे टच नहीं करना। It may be very hot, ये बहुत ज़्यादा गर्म हो सकता है, क्योंकि जब भी हम इलेक्ट्रिक करंट देते हैं ना, जब सर्किट में तो बल्ब जब ग्लो करता है या कोई भी चीज़ अगर चलती है तो वो बहुत ज़्यादा क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है, यानी कि उसका हीटिंग इफेक्ट होता है जो हम आगे पढ़ेंगे। And your hand may get burned, और आपका हाथ जल भी सकता है। Do not experiment with the electric supply from the mains और जनरेटर और inverter, you may get electric shock. इसी तरह से आपको जनरेटर, इलेक्टर, इन्वर्टर को भी टच नहीं करना है जो मेन सप्लाई से अटैच है, अदरवाइज आपको करंट भी लग सकता है। तो बहुत ज़्यादा डेंजरस रहता है ये, राइट। तो ये बल्ब क्यों इतना गर्म हो जाता है, तो इसके बारे में हम आगे heating effect of electric current में समझेंगे।